नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल होम्यो हेल्थ पिंक पर। और आज का टॉपिक है Leprosy यानी कुष्ठ। तो आज हम शुरू करते हैं ये टॉपिक, और आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह बीमारी जो है वो समाज के लिए एक कलंक के रूप में देखा जाता है कि Leprosy हो गया है, कुष्ठ हो गया है, इस भेदभाव किया जाता है, इसे दूर रहा करो, ऐसा लोग बोलते हैं कि एक दूसरे से फैलता है। पर हम आज इसको जानेंगे कि सच में ऐसा होता है या नहीं होता है, और हम इस बीमारी को कैसे पहचानेंगे, इसको रोकथाम करने के लिए क्या करेंगे। तो आज सभी वो चीज़ देखेंगे और इसका क्या इलाज होता है या Treatment कहाँ होता है, सारे कर को एक एक करके हम लोग आज देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ये सस्पेक्ट रोगी होता कैसा है, इसको हम लोग पहचानेंगे कैसे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे दाग धब्बे आपको नज़र आ रहे हैं। ये देखिए दाग नज़र आ रहा है, कान पे नोडल्स नज़र आ रहा है, ये नर्व जो है वो मोटे हो गए हैं, और ये बहुत सारे छोटे-छोटे हाथ पे दाने जैसे उभर आए हैं, चकत्ते चकत्ते ऐसे, इस तरह के बहुत सारे सस्पेक्ट आपको नज़र आएंगे। आप यहाँ भी देख सकते हैं कि कैसे सस्पेक्ट नज़र आते हैं। ये उंगली जो है ये यहाँ पे टेढ़ा हो चुका है और ये पैर जो फुट ड्रॉप हो गया, ये सारे जो है वो सस्पेक्ट है क्योंकि इसमें नर्व का ही प्रॉब्लम होता है। तो हम बेसिकली ये जानना चाहेंगे कि ये किस तरह से ऐसे होता है और हम कैसे इसको पहचानेंगे। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी हाथ पे घाव हो गया है, पैर पे भी घाव हो गया है, तो ये सब जो है वो सस्पेक्ट है Leprosy के। तो एक एक करके हम लोग आगे स्लाइड में देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि ये होता कैसे है। तो दोस्तों सबसे पहले ये जो बीमारी है ये माइकोबैक्टीरियम लेप्री के कारण, ये एक बैक्टीरिया है जो कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, इसके कारण होता है। ये एसिड और अल्कोहल फास्ट ऑर्गेनिज्म होता है। ये बहुत ही ज़्यादा स्लो ग्रोइंग है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड इतना ज़्यादा लंबा है कि आप एक Leprosy पेशेंट को डिटेक्ट करने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। ये अपना सिम्टम तीन से पाँच साल, उससे ज़्यादा, यहाँ तक कि बीस से पच्चीस साल तक हमको बाद में देखने को मिलता है। इसलिए इसको शुरुआती दौर में पहचानना काफ़ी कठिन होता है। तो हम लोग एक एक करके देखेंगे कि इसको हम कैसे पहचानेंगे। तो चलिए आगे देखें इसका ट्रांसमिशन कैसे होता है। तो इसका जो सोर्स है वो ह्यूमन बीइंग है, ये किसी से नहीं, सिर्फ आदमी से आदमी में ये ट्रांसमिशन होता है और इसका रिजर्वायर कुछ भी नहीं है। और पोर्टल ऑफ जो एग्जिट है जिससे है होता है ये है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, नाक से ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा एयरबॉर्न ट्रांसमिशन होता है। और पोर्टल ऑफ एंट्री भी जो है वो रेस्पिरेटरी रूट है, छींकने खांसने से ये फैलता है। और लंबा इंक्यूबेशन पीरियड जैसा कि मैंने आपको बताया पाँच से सात साल एवरेज ऐसा होता है, लेकिन ये दस साल, पंद्रह साल, बीस साल तक भी हो सकता है।
अब चलिए इसका classification हम लोग पहचानेंगे कैसे कि ये कैसे किस तरह का Leprosy है। तो इसके लिए हम लोग दो तरह की classification को पढ़ते हैं। एक है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो classification दिया गया है और एक क्लिनिकल classification हम लोग बुक में ही पढ़ते हैं और बताया गया है। तो ये दोनों किस तरह classification होता है, तो हम लोग जो डब्ल्यू एच ओ classification को लेकर के ज़्यादातर चलते हैं वो है पी बी यानी पॉसी बैसिलरी और एम बी यानी मल्टी बैसिलरी। तो ये दोनों जो है ये हम लोग classification को देखते हैं, ये किस आधार पे किया गया है, नंबर ऑफ स्किन लीजन और नंबर ऑफ नर्व इन्वॉल्व, इस दोनों के बेसिस पे ये जो है वे classification किया गया है। अब देखते हैं पीबी और एमबी यानी पॉसी बैसिलरी और मल्टी बैसिलरी किस आधार पे ये classification किया गया है। तो जैसा कि आपको मैंने बताया कि स्किन लीजन कितने हैं और नर्व लीजन कितने हैं, इस आधार पे हम लोग डिवाइड करते हैं। तो पीबी में यानी पॉसिबल बैसिलरी में एक से पाँच लीजन हम लोग देखने को मिलता है, जहाँ की एमबी में मोर देन फाइव लीजन हम लोग इस तरह से क्लासीफाई करते हैं। और इसका जो स्किन लीजन है पीबी का वो एसिमेट्रिकल होगा, जबकि एमबी का टुवर्ड सिमेट्रिकल होगा। और पीबी में डेफिनेट लॉस ऑफ सेंसेशन होगा, जबकि एमबी में सेंसेशन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। नर्व लीजन कितना इन्वॉल्व होगा, अगर एक या एक से कम है तो हम लोग पीबी में रखेंगे, और मोर देन टू अगर है, दो एक से ज़्यादा, दो या दो से अधिक है तो हम लोग एमबी में रखेंगे। तो ये ऐसा क्यों रखा गया है, क्योंकि हम लोग का जो मेडिसिन है Leprosy का वो पीबी और एमबी के हिसाब से दिया जाता है, छः महीने और बारह महीने के हिसाब से। वो मैं आपको बताऊंगा, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा वो दिया जाता है, जो कि MDT ब्लिस्टर पैक है। तो इसीलिए हम लोग ये पीबी और एमबी का classification को लेकर के चलते हैं। अभी क्लिनिकल classification है, इसको भी पांच भाग में ये क्लिनिकल classification हम लोग देखते हैं। Tuberculoid, border line tuberculoid, mid border line, border line lepromatous, lepromatous. तो ये भी एक classification, क्लिनिकल classification होता है अलग अलग, जिसमें फ्लैट लीजन और कौन सा नर्व इन्वॉल्व है, इस तरह से हम लोग लेते हैं। लेकिन हम लोग अभी जो देखेंगे वो डब्ल्यू एच ओ classification को ही लेकर के चलेंगे। तो सब ये तो हम समझ गए कि इसको हम लोग पीबी और एमबी में बांटते हैं, लेकिन हम लोग जो है ये पहचानेंगे कैसे, ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहला है कि कार्डिनल साइन को जानना बहुत ही ज़रूरी है कि जैसे हम लोग टीबी का पेशेंट को देखते हैं कि उसमें हम लोग जानते हैं कि दो हफ्ते से ज़्यादा खांसी है तो हम लोग समझते हैं कि ये टीबी का मरीज है, उसको टेस्ट करवाएंगे, अगर वो आ, ये आ, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई अगर उसमें स्लाइड में निकल जाता है, हम लोग वो बैक्टीरिया को फाउंड करते हैं तो हम लोग समझते हैं कि टीबी का पेशेंट है, तो ये कार्डिनल साइन उसका है। तो इसी तरह से हम लोग कार्डिनल साइन Leprosy का भी होता है, तो उसमें हम लोग तीन कार्डिनल साइन को लेकर के चलते हैं। तो हम लोग अगर ये तीन कार्डिनल साइन में से कोई एक भी अगर मिल जाता है तो पहला हम लोग का ये है, दूसरा ये हो गया और तीसरा जो है ये है। तो हम लोग का तीनों में से कोई एक या दो या तीनों अगर मिल जाता है तो हम लोग समझते हैं कि ये Leprosy का पेशेंट है। तो सबसे पहला कार्डिनल साइन क्या है, हाइपोपिगमेंटेड और reddish skin lesion with definite sensory loss. तो जो हाइपोपिगमेंटेड होगा यानी कि जो शरीर का जो स्किन का कलर है उससे वो थोड़ा कम होगा और उसमें डेफिनेट लॉस ऑफ सेंसेशन होगा। और ये जो reddish discolouration of the skin होगा यानी कि वो तांबे के कलर हल्का सा लालीपन लिया हुआ होगा। दूसरा क्या है, involvement of the peripheral nerve demonstrated by definite thickening of the nerve with or without loss of sensation and or weakness of the muscle of the hand, feet और आई सप्लाइड। यानी कि जो नर्व जो होगा पेरिफेरल नर्व इसमें इन्वॉल्व होगा और उसका आपको थिकनिंग देखने को मिलेगा, मोटाई मोटापा उसमें नजर आएगा आपको। मोटा आपको नर्व जब पल्पेट करेंगे तो मोटा हो चुका होगा और उसमें वीकनेस भी आपको समझ में आएगा। और इसमें जो मसल को जो सप्लाई करता है, जो कि हाथ पैर और आइज में जो सप्लाई करता है, उन उसमें आपको नर्व में और मसल में आपको वीकनेस देखने को मिलेगा। और अगर ये दोनों भी अगर नहीं मिल रहा है और हमको डाउट हो रहा है तो हम लोग उसका डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे लैब में। अगर उसमें हम लोग को माइकोबैक्टीरियम लेप्री अगर लीजन में मिल जाता है हम लोग का स्लाइड में, ये देखिए इस तरह का होगा, तो हम लोग समझेंगे कि ये ले, Leprosy का ये केस है। तो हम लोग समझ गए ये तीनों में से कोई एक, दो या तीनों अगर मिलता है तो ये डेफिनेट साइन है Leprosy का। अब चलिए कैसे हम लोग पता करेंगे कि ये Leprosy का पेशेंट है कि नहीं, तो उसके लिए गाइडलाइन क्या है कि कोई अगर स्किन लीजन लेकर के आता है, स्किन पैचेस है उसके पास में, तो हम लोग टेस्ट करेंगे उसको टच सेंसेशन के, कि हम लोग ने पहले पढ़ा है कि डेफिनेट लॉस ऑफ सेंसेशन होना चाहिए। तो अगर हम लोग उसमें कैसे करेंगे वो भी आपको हम दिखाएंगे कि सेंसेशन लॉस कैसे देते हैं। ये देखिए आपको इस तरह से देखा जाता है, ये देखिए आपको नज़र आ रहा है। तो इस तरह से बॉल पॉइंट को इस तरह से चुभा चुभाएंगे इसमें और देखेंगे कि सेंसेशन इसमें है या नहीं है। तो डेफिनेट लॉस ऑफ सेंसेशन अगर होता है तो हम लोग उसको मानते हैं कि ये Leprosy का केस हो सकता है। अगर ये नहीं है तो हम लोग फिर आगे की ओर देखेंगे, ठीक है। अभी कौन कौन सा नर्व इन्वॉल्व है वो देखते हैं। Facial nerve, trigeminal nerve, ऊपर में इन्वॉल्व होगा। और उसके बाद हम लोग देखते हैं ulnar nerve, median nerve, radial nerve दिख रहा है, facial nerve, trigeminal nerve, ulnar nerve, median nerve और रेडियल नर्व। और पैर में देखते हैं लेटरल पोप्लिटियल और पोस्टीरियर टिबियल। ये देखिए पोस्टीरियर टिबियल और ये लेटरल पोप्लिटियल और कॉमन पेरोनियल नर्व। इस नर्व को याद रखिएगा क्योंकि यही नर्व इन्वॉल्व होता है। Facial nerve, trigeminal nerve, medial nerve, radial nerve, common peroneal nerve, ulnar nerve और पोस्टीरियर टिबियल नर्व। ये देखिए, ये demonstration of acid fast bacilli या स्किन स्मीयर जब लेते हैं, अगर हम लोग को मिलता है तो कंफर्म केस ऑफ Leprosy है। अब देखिए ग्रेडिंग हम लोग करते हैं मसल स्ट्रेंथ का। अगर ऑर्बिकुलरिस ऑक्यूली मसल जो है इसका वीकनेस हो जाएगा तो आंख जो है वो पूरी तरह से बंद नहीं होगा, ये एक साइन हो सकता है Leprosy का। अभी अल्नर नर्व अगर इन्वॉल्व होता है तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे अल्नर नर्व को जब पल्पेट करेंगे एल्बो के पास अल्नर, तो ये जो है लिटिल फिंगर और उसके बगल वाले फिंगर में थोड़ा वीकनेस हो जाएगा, जिसको हम लोग इस तरह से हम लोग चेक करेंगे कि ये है या नहीं वीकनेस। अगर वीकनेस होगा तो इस तरह से हम लोग जब पुश करेंगे इधर से तो ये अंदर की ओर चला जाएगा, तो हम लोग समझेंगे कि अल्नर नर्व इन्वॉल्व है। और यहाँ पे अगर हम लोग पल्पेट करते हैं और ये मोटाई नज़र आता है तो ये हम लोग अल्नर नर्व का इन्वॉल्वमेंट समझ सकते हैं। अगर मीडियन नर्व का इन्वॉल्वमेंट है तो इस तरह से हाथ को, हथेली को ऐसे फैलाएंगे और इस तरह से अंगूठा को उठा करके इधर से हम लोग इस पर थोड़ी सी जोर लगाएंगे, तो अगर ये आसानी से अगर ये चला गया है, वीकनेस समझ में आएगा कि ये वीकनेस है, तो हम लोग समझेंगे कि ये मीडियन नर्व इन्वॉल्व है। और आप ये देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग पल्पेट कर रहे हैं मीडियन नर्व को, इससे हम लोग समझ जाएंगे, यहाँ मोटाई समझ में आ जाएगी। और इस तरह से क्लो अगर, अगर ये मीडियन नर्व इन्वॉल्व है तो क्लो हैंड इस तरह से हो जाएगा। अब रेडियल नर्व को देखते हैं। अगर रेडियल नर्व यहाँ पे रेडियल ग्रुप में हम देख सकते हैं, अगर इसको इन्वॉल्व में होगा तो यहाँ पे मोटाई हम लोग इस तरह से चेक करेंगे और इस पेशेंट को बोलेंगे कि आप अपने मुट्ठी को बांध के रखिए, तो इस तरह से ये उठा करके रखेगा मुट्ठी को और इस तरह से हम लोग नीचे की ओर थोड़ा प्रेशर देंगे। अगर ये आसानी से नीचे चला जाता है, वो होल्ड करके नहीं रख पाता, इसका मतलब कि इसका वीकनेस है। अगर यहाँ मोटाई है तो और वीकनेस है तो हम समझ जाएंगे कि रेडियल नर्व का इन्वॉल्वमेंट है। और ये हो गया lateral popliteal nerve. Lateral popliteal nerve involve होता है Leprosy में, तो हम लोग पोप्लिटियल फोसा के पास से यहाँ से देखेंगे जो लेटरल पोप्लिटियल नर्व जाता है उसका अगर वीकनेस होगा तो यहाँ पे हम लोग को मोटाई नज़र आएगा छूने से, पल्पेट करने से, और फुट ड्रॉप हो जाएगा। तो इस तरह से पेशेंट का पैर जो है एक नीचे की ओर ऐसे झुका हुआ नजर आएगा। तो हम समझेंगे लेटरल पॉप्लिटियल नर्व इन्वॉल्व हो चुका है। और अगर पोस्टीरियर टिबियल नर्व इन्वॉल्व होता है तो हम लोग देख सकते हैं कि ये जो अंगूठा है वो क्लो तो हो जाएगा इस तरह से। तो हम लोग समझ सकते हैं कि इसमें कौन-कौन सा नर्व इन्वॉल्व होता है। अब आगे देखते हैं Treatment. हम लोग ने अभी तक देख लिया कि Leprosy को कैसे डिटेक्ट करेंगे। Leprosy जो है एक तो हो गया पैच से हम लोग उसको देखेंगे और उसका नर्व इन्वॉल्वमेंट है या नहीं है उससे हम लोग समझेंगे कि ये Leprosy का पेशेंट है या नहीं। अगर हम लोगों ने समझ लिया कि ये जो है Leprosy का केस है तो हम लोग जो है इसका Treatment करना होगा। Treatment कैसे करेंगे, हम लोग देखते हैं Treatment. हम लोगों ने बेसिस में किया था कि कितने नर्व इन्वॉल्व है और कितने स्किन लीजन है, उसी बेसिस पे हम लोग Leprosy का Treatment करते हैं। तो हम लोगों के पास में पीबी और एमबी दो तरह के पेशेंट है, जो कि चाइल्ड अलग हो सकते हैं और एडल्ट अलग हो सकते हैं। तो हम लोग का जो था ग्रुपिंग कैसे किए थे हम लोग, स्किन लीजन कितना इन्वॉल्व है, एक से पाँच अगर है तो पीबी और पाँच से एबव है तो एमबी, और पेरिफेरल नर्व अगर कोई भी इन्वॉल्व नहीं है या सिर्फ एक नर्व इन्वॉल्व है तो हम लोग क्या करेंगे, इसको समझेंगे कि ये पीबी का केस है। अगर एक से ज़्यादा नर्व इन्वॉल्व है तो ये एमबी है, ठीक है। और स्किन स्मीयर अगर हम देखेंगे तो निगेटिव मिलेगा सभी में पीबी में, और जबकि पॉजिटिव सभी में एमबी में मिलेगा। तो इस तरह से हम लोग समझ गए कि पीबी का कौन सा हम लोग classification कैसे करेंगे और एमबी का कैसे करेंगे, इसी आधार पे हम लोग इसका Treatment करते हैं। तो MDT इसके लिए Multi drug therapy MDT चलता है, Multi drug therapy हम लोग देते हैं, जो कि एक ब्लिस्टर पैक में होता है। आपको हम आगे ब्लिस्टर पैक भी दिखाएंगे। उसके लिए हम लोग अलग अलग बांटा हुआ है। चौदह साल से नीचे जो है वो चाइल्ड को मानते हैं और चौदह साल से ऊपर यानी कि पंद्रह साल उससे एबव जो है उसको एडल्ट मानते हैं। तो हम लोग दो तरह से पी एम बी Leprosy और पी बी Leprosy का ब्लिस्टर पैक चलाते हैं। तो एम बी Leprosy में आप देखिए rifampicin, क्लोफाजिमिन, Dapsone और ये क्लोफाजिमिन भी चलाते हैं, और पीबी Leprosy में rifampicin और Dapsone चलाते हैं। तो इसका एमजी जो है अलग अलग है, एडल्ट में 600 एमजी जबकि चाइल्ड में 450 एमजी, क्लोफाजिमिन 300 एमजी और चाइल्ड में 150 एमजी, Dapsone 100 एमजी और चाइल्ड में 50 एमजी, ठीक है, ये चलता है। जबकि पीबी Leprosy में 600 एमजी rifampicin है और 450 एमजी चाइल्ड में है। Dapsone जो है हंड्रेड एम जी एडल्ट में है और फिफ्टी एम जी चाइल्ड में है। इस तरह से चला चलता है। और हम लोगों को एम बी के केस में जो है ब्लिस्टर पैक हम लोग का 12 महीने का होता है, जो कि कम से कम 18 महीने में कंप्लीट करना होता है। जबकि पीबी Leprosy, पीबी का जो केस है पॉसीबैसिलरी, वो 6 महीने का कोर्स होता है और 9 महीना में मैक्सिमम कंप्लीट करना होता है। अगर कोई पेशेंट छूट छूट जाता है उसका कोई भी महीना में दवाई खाना, तो इस तरह से। और ये जो मेडिसिन है वो फ्री ऑफ कॉस्ट सरकारी हॉस्पिटल में उपलब्ध है, जिस पे पेशेंट जा कर के आसानी से दवाई ले सकता है। हम देखिए यहाँ पे MDT ब्लिस्टर पैक कैसा होता है। ये देखिए, ये फर्स्ट डोज होता है जिसको आ, हम लोग शुरू में ही खिला देते हैं, सुपरवाइजर डोज होता है। ये देखिए, ये एमबी एडल्ट का ब्लिस्टर पैक है और ये पीबी एडल्ट का ब्लिस्टर पैक है और ये एमबी चाइल्ड का ब्लिस्टर पैक है और ये पीबी चाइल्ड का ब्लिस्टर पैक है। ये ब्लू कलर का होता है, ये वाइट दिख रहा है आपको, ये ब्लू कलर का होता है। तो इस तरह से ये ब्लिस्टर पैक बनाया हुआ है, सरकार की ओर से दिया जाता है हर एक महीने पेशेंट को, और इसका खाने से बिल्कुल ठीक हो जाता है पेशेंट। अगर शुरुआती दौर में अगर वो दवाई खाने लग जाए तो बिल्कुल भी ठीक हो जाता है। और पहला डोज ले लेने के बाद में पेशेंट जो है वो उसका 99% बैक्टीरिया जो है वो किल हो जाता है, जिससे वो आगे की ओर नहीं फैला पाता। तो ये एक बहुत ही स्लो ग्रोइंग बैक्टीरिया है, जो कि उसके साथ अगर आप कंटिन्यूस बहुत साल तक रहते हैं तभी आपको उसमें फैल सकता है, अदरवाइज वो इतनी आसानी से नहीं, आप एक दो बार मिले उसको छुए तो ऐसा नहीं कि आपको फैल जाएगा ये डिजीज़ जो है। तो ये देखिए Treatment के बाद में ये पहले कैसा था और अभी आप देख सकते हैं कि ये कैसा आपको नज़र आ रहा है। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है इसका Treatment. अभी देखिए बिफोर एंड आफ्टर Treatment में आप यहाँ भी देख सकते हैं कैसा नज़र आ रहा था और भी देखिए ये बिल्कुल ठीक हो चुका है। और ये अगर शुरुआती दौर में शुरू कर दिया जाए मेडिसिन को तो डिफॉर्मिटी से भी बचा सकता है, अदरवाइज आपको डिफॉर्मिटी हो सकता है। तो शुरुआती दौर में अवेयरनेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि सही समय पे मेडिसिन शुरू हो सके। आप ये देख सकते हैं prevention and control of leprosy, ये जो है इसके लिए कोई वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, इसीलिए हम लोग को सही समय पे इसका प्रिवेंशन करना बहुत ही ज़रूरी है। अर्ली डायग्नोसिस बहुत ही ज़रूरी है। उसके घर वाले को जो है वो कॉन्टैक्ट देखने पड़ेंगे कि जो उनके साथ में रह रहे हैं उनको कोई साइन सिम्टम है या नहीं, उनके बारे में अवेयरनेस उनको फैलाना पड़ेगा। अगर वो दवाई नहीं खाएंगे, अपना Treatment नहीं करवाएंगे तो बहुत दिक्कत होगा और समाज से गलत गलत भ्रांतियाँ को निकाल देना होगा। और आप देख सकते हैं प्राइमरी डायग्नोसिस अगर हम कर लेते हैं तो डिसेबिलिटी से उसको बचाया जा सकता है। अगर डिसेबिलिटी हो जाता है तो हम लोग रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी करके उसको ठीक कर सकते हैं और हम लोग उस पेशेंट को सोशियो इकोनॉमिक रिहेबिलिटेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो धन्यवाद अब समय देने के लिए। उम्मीद करता हूँ कि अब आप Leprosy के बारे में काफ़ी कुछ समझ समझ चुके होंगे। Thanks for watching, thank you so much.